सुरक्षा toolbox talk number 20। Flame arrestor. Flame arrestor एक सुरक्षा उपकरण है जो विभिन्न औद्योगिक अनुप्रयोगों में प्रयोग किया जाता है ताकि खुली आग या विस्फोट को रोका जा सके जो कि संभावित विस्फोटक परिस्थितियों में प्रवेश कर सकता है। इसका मुख्य कार्य होता है कि यह गैस या वाष्प को अंदर से गुजरने देता है लेकिन आग को उसके पास जाने से रोक देता है। टैंक में किसी भी बाहरी फटकार के द्वारा आग रोकने के लिए वेंट लाइन के माध्यम से फ्लेम अरेस्टर लगाया जाना चाहिए। दो प्रकार के फ्लेम अरेस्टर होते हैं। एक, इनलाइन फ्लेम अरेस्टर। दो, लाइन के अंत में फ्लेम अरेस्टर। इसके महत्वपूर्ण पहलू निम्नलिखित हैं। एक, कार्य। फंक्शन। फ्लेम अरेस्टर का कार्य होता है कि यह आग को बुझा देता है और उसे पाइप, डक्ट या वेंट में से आगे बढ़ने से रोकता है जहां ज्वालामुक्त गैस या वाष्प मौजूद हो सकते हैं। दो, निर्माण। कंस्ट्रक्शन। इनकम तौर पर धातु से बना होता है, जैसे कि जंगरोधी इस्पात या एल्यूमिनियम, और इसमें एक जाली या छिद्रित संरचना होती है जो कि गैस या वाष्प को गुजरने देती है लेकिन उसे आग के फैलाव को रोकती है। तीन, अनुप्रयोग। एप्लीकेशंस। फ्लेम अरेस्टर विभिन्न उद्योग प्रयुक्त होते हैं, जैसे कि तेल और गैस, रासायनिक प्रसंस्करण, फार्मास्यूटिकल्स और रिफाइनरी। इन्हें pipeline, storage tank, ventilation system और उपकरणों में स्थापित किया जाता है जहां ज्वालामुक्त गैस या वाष्पों के जोखिम का सामना किया जाता है। चार, प्रवाह। ऑपरेशन। जब फ्लेम अरेस्टर के पहले तरफ आग या विस्फोट होता है तो यह उस ताप को अवशोषित करता है और इसे शांत कर देता है ताकि आग आगे नहीं फैले। यह सुरक्षा व्यवस्था के रूप में काम करता है और दुर्घटनाओं से बचाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पाँच, नियम। रेगुलेशंस। कई उद्योगों को अपने कामकाज में सुरक्षा उपायों का हिस्सा बनाकर हादसों से बचाव और ज्वालामुक्त पदार्थों से जुड़ी जोखिमों से श्रमिकों और पर्यावरण की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के नियमों का पालन करना होता है। इसके तहत फ्लेम अरेस्टर का प्रयोग आवश्यक होता है। धन्यवाद।